Hello everyone, welcome to GDC eTutor. आज की इस वीडियो में हम नेचुरल कार्मिनेटिव एजेंट के अंडर जिंजर को डिस्कस करेंगे। जिंजर को और कौन से नाम से जाना जाता है, उसका कौन सा पार्ट मेडिसिनली यूज़ किया जाता है, उसका बॉटनिकल नेम क्या है, साथ ही साथ उसका कल्टीवेशन एंड कलेक्शन कैसे किया जाता है, उसका ऑर्डर क्या है, उसका टेस्ट कैसा होता है और उसमें कौन से ऐसे माइक्रोस्कोपिकल फीचर हैं जो कि उसको दूसरे प्लांट से डिफ्रेंशिएट करते हैं, और साथ ही साथ उसमें ऐसा कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जिसका हम मेडिसिनली और कॉमर्शियली यूज़ करेंगे। सो, इन सब बातों का हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो, जिंजर एक रेजिन कंटेनिंग ड्रग है। सबसे पहले इसके सिनोनिम पे आती है तो इसको हम जिंजीबर, जिंजीबेरिस सुनथी और हिंदी में अदरक भी कहते हैं। अदरक को आप अपने डेली रूटीन में देखा भी होगा और यूज़ भी किया होगा। कहीं कहीं पे इसको सुंठी और सोंठ भी कहते हैं, जिसका यूज़ प्रेगनेंसी के टाइम जब नोजिया और वोमिटिंग सा फील होता है तो उसे रिलीफ के लिए करते हैं। अब इसके सिनोनिम के बाद इसके बायोलॉजिकल सोर्स पर आते हैं तो इसको हम ऑब्टेन करते हैं ड्राइड स्क्रैप्ड और अनस्क्रैप्ड राइजोम से। मीन्स इसके राइजोम पार्ट का हम मेडिसिनली यूज़ करते हैं और इसका बॉटनिकल नेम है जिंजीबर ऑफिसनेल, फैमिली इसकी है जिंजीबरेसी। सो इसको हम जिंजीबर ऑफिसनेल प्लांट से ऑब्टेन करते हैं। अब इसके सिनोनिम एंड बायोलॉजिकल सोर्स के बाद इसके जियोग्राफिकल सोर्स पर आते हैं। जिंजर की जियोग्राफिकल सोर्स पे आती हैं तो it is said to be native of South East Asia. Native का मतलब होता है कहाँ सबसे पहले वो जन्म लिया, कहाँ सबसे पहले वो पाया गया। तो जिंजर साउथ ईस्ट एशिया में सबसे पहले पाया गया। साथ ही साथ इसका cultivation Caribbean islands, Africa, Australia, Taiwan और इंडिया में भी मेनली किया जाता है। और पूरे वर्ल्ड में इंडिया हमारा फर्स्ट रैंक में है जिंजर प्रोडक्शन में। सो ये हो गया जियोग्राफिकल सोर्स की बात। अब इसके मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर में आते हैं तो सबसे पहले जिंजर का कलर देखते हैं तो ये होता है बफ कलर का और इसके ऑर्डर में आते हैं तो इसमें एक खुशबूदार सुगंधित इससे खुशबू आता है, मीन्स इसमें एक एरोमेटिक खुशबू होता है। अब इसके टेस्ट में आते हैं तो इसका टेस्ट होता है पंजेंट। जब भी आप जिंजर को टेस्ट करेंगे तो इसमें हल्का सा कड़वा सा और एक हल्का तीखा सा इससे टेस्ट आता है, जिसको हम पंजेंट टेस्ट कहते हैं। सो ये हो गया जियोग्राफिकल सोर्स और मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर ऑफ जिंजर। इसके बाद इसके कल्टीवेशन एंड कलेक्शन में आते हैं। जिंजर के कल्टीवेशन के लिए हम सोइंग करते हैं इसके राइजोम पार्ट का। सोइंग मीन्स होता है बुआई। बुआई के लिए हम इसके राइजोम पार्ट का यूज़ करते हैं। मेनली बुआई इसका जून मंथ में किया जाता है और हमें इसके कल्टीवेशन के लिए सैंडी और लोमी सॉइल का हमें रिक्वायरमेंट होता है।
और हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि इसका जब हम राइजोम केयरफुली जब कट करेंगे इसके कल्टीवेशन के लिए तो उसमें एक लिविंग बड हो इस प्रकार से, ताकि वो अच्छे से ग्रोथ कर सके ईजिली। ओके, उसके बाद इसमें हम कुछ फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से ग्रोथ कर सके, जैसे कि हो गया phosphate, ammonium sulphate and potash का हम यूज़ करेंगे एज अ फर्टिलाइज़र। ओके, जब ये ग्रोथ कर लेगा सिक्स मंथ बाद इसका जो लीफ है वो कैसे हो जाएगा, येलो कलर का हो जाएगा इस प्रकार से। फिर उसके बाद हम इसका हार्वेस्टिंग कर लेंगे। ओके, हार्वेस्टिंग करने के लिए हम इसका डिंगिंग करेंगे। डिंगिंग का मतलब होता है खुदाई करना। जो जिंजर का राइजोम है वो ज़मीन के अंदर दबा रहता है, तो उसको बाहर निकालने के लिए हमें उसका खुदाई करना पड़ता है। Then उसके बाद हम उसका ड्राइंग करेंगे, उसको वॉश करेंगे। सबसे पहले वॉश करेंगे उसको, ताकि इस प्रकार से उसमें जो मिट्टियाँ लगी रहती है वो अच्छे से रिमूव हो जाए, उसमें जो भी इम्प्योरिटी हो वो रिमूव हो जाए। Then उसके बाद उसको ड्राई करेंगे और उसका पैकेजिंग कर लेंगे। सो ये था सिंपल सा हमारा कल्टीवेशन मेथड ऑफ जिंजर। अब जिंजर के माइक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर में आते हैं, देखते हैं उसमें कौन-कौन से आइडेंटिकल फीचर हैं। So this is the microscopical diagram of ginger. यहाँ से आप इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि इसमें कौन-कौन से ऐसे आइडेंटिकल फीचर होते हैं। सो, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट में आते हैं। So cork consist of irregularly arranged cells followed by cortex. यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले है कॉर्क, then उसके बाद आता है कॉर्टेक्स। और कॉर्क में है कैसा, इरेगुलर अरेंज्ड सेल यहाँ पे है। ओके, और जो कॉर्टेक्स है वो बना हुआ है थिन वॉल्ड पैरेन्काइमेटस टिश्यू से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है कॉर्टेक्स और यहाँ पे ये थिन वॉल्ड पैरेन्काइमेटस टिश्यू होता है। ओके, और इसमें क्या होता है, इसमें वेस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होते हैं जिसमें कि जाइलम एंड फाइबर प्रेजेंट होता है। ओके, और इसमें होता है एंडोडर्मिस जिसमें कि फाइबर प्रेजेंट नहीं होता। और इसमें होता है ऑयलोरेजिन्स, ऑयलोरेजिन्स इसमें होता है, स्टार्च ग्रेन इसमें प्रेजेंट होता है जो कि टिश्यू में इस प्रकार से फैला हुआ होता है और इस प्रकार से प्रेजेंट होता है। सो ये था कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ जिंजर। अब आते हैं जिंजर के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में, देखते हैं इसमें कौन-कौन से केमिकल प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें volatile oil, starch, fat, agri resinous matter इसमें प्रेजेंट होता है। और इससे जो एरोमा है, मीन्स इससे जो अच्छा सा खुशबूदार सुगंध आता है वो मेनली इसके वोलेटाइल ऑयल के कारण इससे आता है। बट इसका जो पंजेंसी है, इसका जो एक, अ, कड़वा सा हल्का सा टेस्ट होता है वो मेनली इसके ओलियोरेजिन से होता है। और उसका जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन है वो मेनली इसके ओलियोरेजिन के कारण ही रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, इसमें कुछ अमाउंट पे वोलेटाइल ऑयल होता है जैसे कि टर्पिनिक एल्डिहाइड, जिरानियल और सिट्रल भी इसमें कुछ अमाउंट में प्रेजेंट होता है।
अब आते हैं जिंजर के यूजेस में, देखते हैं इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जा सकता है। तो इसका हम यूज़ करते हैं स्टमक एक की कंडीशन में। जब पेट में दर्द होता है तो उससे रिलीफ के लिए हम जिंजर का यूज़ करते हैं। उसको एज अ एरोमेटिक भी यूज़ करते हैं क्योंकि इससे एक अच्छा सा खुशबूदार स्मेल आता है, अच्छा सा खुशबूदार इसका सुगंध रहता है, इसीलिए इसको एज अ एरोमेटिक यूज़ करते हैं। और इसको कार्मिनेटिव की तरह भी यूज़ करते हैं क्योंकि ये स्टमक में जब गैस बन जाता है उसको इसलिए एक्सपेल आउट कराता है और उस स्टमक में गैस बनने नहीं देता, इसीलिए जिंजर को कार्मिनेटिव की तरह भी यूज़ करते हैं। एज अ स्टिमुलेंट भी यूज़ करते हैं क्योंकि ये स्टमक को स्टिमुलेंट करके उसके पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को बढ़ाता है और जो गैस रहता है स्टमक में उसको इजली पास आउट कराता है, इसीलिए इसीलिए जिंजर को हम एज अ स्टिमुलेंट यूज़ करते हैं। फ्लेवरिंग एजेंट की तरह भी उसको यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें एक अच्छा सा खुशबू रहता है और टेस्ट रहता है। ओके, साथ ही साथ इसको हम माउथ वॉश की तरह भी यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें एक अच्छा सा सेंसेशन होता है, इसीलिए इसको माउथ वॉश की तरह यूज़ करते हैं। और साथ ही साथ इसको हम मोशन सिकनेस के कंडीशन में करते हैं। जब प्रेगनेंसी में नॉजिया और वोमिटिंग सा फील होता है तब इससे रिलीफ के लिए हम इसको जिंजर को यूज़ करते हैं एज अ मोशन सिकनेस की कंडीशन में। ओके, और जो जिंजर है उसमें एड्सॉर्बेंट, एरोमेटिक, कार्मिनेटिव प्रॉपर्टी होता है, इसीलिए क्या करता है जीआई, जीआई के मोटिलिटी को वो इंक्रीज करता है, इसीलिए इसको एज अ जीआई रेगुलेटर की तरह भी यूज़ करते हैं। सो ये हो गया uses of ginger. So this is all about ginger. Thank you.